हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi पे। मैं Lalita Dahiya. दोस्तों, आज की कक्षा में हम बात करेंगे project 2025 पे। ये क्या है, इसके क्या उद्देश्य हैं, आखिर इस project 2025 को लेके अमेरिका में इतना विवाद क्यों है, ट्रंप का क्या कहना है और इस project 2025 को यदि लागू किया गया अमेरिका में तो भारत पे क्या असर पड़ सकता है, इन सारे संदर्भों में बात करने का प्रयास करेंगे संक्षिप्त परिचर्चा के माध्यम से। तो चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि नवंबर 2024 में अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं। जो बिडेन और ट्रंप के बीच सीधी प्रतिस्पर्धा है। रिजल्ट बताएगा कि कौन राष्ट्रपति बनते हैं वहां के, लेकिन फिलहाल ट्रंप अपने चुनाव अभियानों में जोर शोर से लगे हुए हैं। इसी के बीच में अमेरिका में एक रूढ़िवादी संगठन है, एक दक्षिणपंथी संगठन है, हेरिटेज फाउंडेशन। उस हेरिटेज फाउंडेशन ने एक विस्तृत नीति प्रस्ताव project 2025 के नाम से पेश किया। ये लगभग 900 पृष्ठों का पूरा प्रस्ताव है जो अमेरिका की पूरी नीति में संशोधन करने की वकालत करता है और कहीं ना कहीं इस प्रस्ताव के माध्यम से दूसरे ट्रंप प्रशासन के लिए महत्वाकांक्षी विचारों को सामने रखा गया है। लेकिन आखिर वो क्या कारण है जिसके चलते ये विवादास्पद हुआ और व्यापक तौर पे इसने तूल पकड़ा, तो चलिए इसके कुछ कुछ उद्देश्यों की, लक्ष्यों की बात करेंगे। सबसे पहले project 2025 में संघीय सरकार में महत्वपूर्ण बदलाव का सुझाव दिया है और यह कहा गया है कि कुछ विभागों को भंग कर दिया जाए और साथ ही सामाजिक मुद्दों पर भी रूढ़िवादी रुख अपनाने की वकालत की गई है इस project 2025 के माध्यम से। ये माना जा रहा है कि यदि ये प्रोजेक्ट लागू हो गया तो बड़े स्तर पे अमेरिका में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक स्तर पे परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं और उन परिवर्तनों का जो प्रभाव है वो सीधे तौर पे पूरी दुनिया और यदि हम भारत के संदर्भ की बात करें तो भारत को भी बड़े स्तर पे प्रभावित कर सकता है। यहां पे पहला सुझाव दिया गया है, पहली बात इसमें कही गई है अधिक राष्ट्रपति नियंत्रण, यानी एकात्मक कार्यकारी सिद्धांत की बात कही गई है और यह कहा गया है कि व्हाइट हाउस के अंदर निर्णय लेने के अधिकार को केंद्रीकृत करने का प्रयास किया जाना चाहिए, यानी एक ऐसी व्यवस्था स्थापित की जानी चाहिए जहां राष्ट्रपति ही सर्वेसर्वा हो और राष्ट्रपति ही अंतिम निर्णय ले सके। इतना ही नहीं, इन्होंने न्याय विभाग और स्वतंत्र एजेंसियों सहित जो समस्त संघीय नौकरशाही है उसको सीधे राष्ट्रपति के अधिकार में रखकर इसका उद्देश्य शासन को सुव्यवस्थित करना है। यहां तक तो ठीक है कि भाई केंद्रीकृत करने का प्रयास किया, लेकिन सबसे ज्यादा विवादास्पद पहलू है ये हजारों संघीय अधिकारियों की नौकरी की सुरक्षा को छीनने का भी समर्थन करता है। यानी जो संघीय कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, उनकी नौकरियों को छीन लिया जाए और उनके स्थान पर राजनीतिक रूप से जुड़े हुए ऐसे लोगों को नियुक्त किया जाए जो रूढ़िवादी सिद्धांतों का समर्थन करते हैं। यानी ये कहा जा रहा है कि ट्रंप प्रशासन ने जो अपना पिछला इनका चार साल का टेन्योर रहा था उसमें जो गलती की, अपने विश्वसनीय लोगों को अपने इर्द गिर्द नहीं रखा, वो गलती इस बार नहीं होनी चाहिए, बल्कि जो संघीय अधिकारी है उनके स्था, उनके स्थान पे ऐसे राजनीतिक नियुक्तियां होनी चाहिए जो ट्रंप के विचारों का समर्थन करते हो, जो दक्षिणपंथी, जो रूढ़िवादी विचार विचारधारा पे आधारित हो, ताकि ट्रंप को अपनी किसी भी प्रकार की नीति को लागू करने में किसी भी प्रकार की समस्या का सामना ना करना पड़े। तो पहला उद्देश्य इनका यही है कि किसी भी तरीके से प्रशासन को एकीकृत करना है, केंद्रीकृत करना है और साथ ही संघीय अधिकारियों की नौकरी की सुरक्षा का मुद्दा अपने आप में विवादास्पद है। उसके बाद दूसरा मुद्दा है अप्रवासन। ध्यान रखिएगा, ट्रंप की पहले से भी पॉलिसी रही है और इस मुद्दे पे भी ये कहना है कि जो अमेरिका मैक्सिको सीमा है उसको मजबूत करने के लिए निवेश बढ़ाने की वकालत करता है ताकि जो अवैध अप्रवासन है वो रोका जा सके। इसके साथ अवैध आव्रजन और सीमा नियंत्रण के विरुद्ध कठोर रुख अपनाने का सुझाव दिया गया है। इसका सीधा प्रभाव अवैध आव्रजन तक तो ठीक है, लेकिन जो वैध तरीके से भी विदेशी जा रहे हैं उनके उनको भी काउंटर करने का उद्देश्य कहीं ना कहीं अंतर्निहित नजर आ रहा है और इसका सीधा नकारात्मक असर जो भारत के छात्र हैं या जो रोजगार के संदर्भ में अमेरिका में जाते हैं उन भारतीयों पर भी पड़ सकता है। अगला मुद्दा वित्तीय नीतियों के संदर्भ में कहा गया है कि जो मौद्रिक प्रणाली है उसकी वापसी, फेडरल रिजर्व को समाप्त करना और बड़े कर कटौती करने की बात की गई है। यानी जो पुरानी नीतियां रही हैं, जो यानी जो वर्तमान नीति है जो बिडेन प्रशासन की, जिसमें कार्बन उत्सर्जन में कमी की बात की जा रही है, नवीकरणीय ऊर्जा को बढ़ावा देने की प्राथमिकता की बात की जाती है, इन आर्थिक नीतियों के विपरीत आर्थिक नीतियां बनाने की बात इस project 2025 में कही गई है। यदि हम सोशल एस्पेक्ट से देखें, सामाजिक रुख के संदर्भ में देखें, तो ये कहा गया है इस प्रोजेक्ट में कि पोर्नोग्राफी और गर्भपात का कड़ा विरोध किया गया है। ध्यान रखिएगा, जो क्रिश्चियंस हैं वो गर्भपात को गलत मानते हैं और स्पष्ट तौर पे गर्भपात जैसी व्यवस्था का विरोध किया है और स्पष्ट तौर पे कहा है कि जो गर्भपात की गोली है मिफेप्रिस्टोन, इसके उपयोग पर प्रतिबंध लगाने तथा गर्भपात से जुड़ी जो दवा है उसके वितरण पर कठोर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की गई है। यानी गर्भपात को रोकने की के ऊपर प्रतिबंध लगाने की बड़ी बात की गई है। इसके साथ ही पोर्नोग्राफी को अवैध घोषित किया जाए, ये बात की कही गई है और साथ ही उन तकनीकी कंपनियों के लिए सख्त दंड का प्रावधान किया गया है जो उपयोगकर्ताओं को अश्लील सामग्री तक पहुंच प्रदान करते हैं। यानी गर्भपात, पोर्नोग्राफी जो है इनके ऊपर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाने की बात इस प्रोजेक्ट में की गई है। ध्यान रखिएगा।
गर्भपात का मुद्दा कहीं ना कहीं महिला अधिकारों के संदर्भ में भी जुड़ता है, तो यहाँ पे हम रूढ़िवादी नजरिया देख सकते हैं इस project 2025 का। साथ ही शिक्षा नीति पाठ्यक्रम क्या हो, स्कूल चयन पहल क्या हो, इसके ऊपर माता पिता के नियंत्रण स्थापित करने की बात की गई है, ध्यान रखिएगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसे कार्यक्रम जो डाइवर्सिटी, विविधता, समानता और समावेश को बढ़ावा देने वाली नीतियां हैं, उनके फंड में कटौती करने की बात की गई है। मोटे तौर पे हम ये कह सकते हैं ये प्रोजेक्ट जो 2025 है ये क्रिश्चियन बहुल अमेरिका का समर्थन करता है, बाहरी लोगों का विरोध करता है, सामाजिक स्तर पर रूढ़िवादी नीतियां अपनाने की बात कर रहा है, जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में भी अलग नीतियां अपनाने की बात कर रहा है, ध्यान रखिएगा। तो ऐसे में यदि ये प्रोजेक्ट लागू होता है तो निश्चित तौर पे ये पूरे विश्व के संदर्भ में परिवर्तन ला सकता है, नकारात्मक परिवर्तन ज्यादा लाएगा, ध्यान रखिएगा। विदेश नीति के स्तर पे इस प्रोजेक्ट में साफ तौर पे कहा गया है कि चाइना को के, के प्रभाव का मुकाबला करने और परमाणु क्षमताओं का विस्तार करने की बात की गई है। और दक्षिण एशिया में ध्यान रखिएगा, एशिया में अमेरिकी सैन्य क्षमताओं को बढ़ाया जाएगा, गठबंधनों को मजबूत करने के लिए आक्रामक उपायों का प्रस्ताव किया जाएगा। इस संदर्भ में भारत का महत्व है क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली भारत के समर्थन की बात की गई है कि अमेरिका भारत के समर्थन से इस क्षेत्र में चाइना का मुकाबला करने की दिशा में आगे बढ़ सकता है। तो यहाँ पे विदेश नीति को लेके एक कठोर विदेश नीति की बात इस प्रोजेक्ट में कही गई है। अब इस पूरे के पूरे project 2025 का अमेरिका में खासा विरोध हुआ है ना, व्यापक विवाद छिड़ा। तो जब ट्रंप से पूछा गया तो ट्रंप ने साफ तौर पे यह कह दिया गया है कि इस इस दस्तावेज से उन्होंने खुद को अलग कर लिया है और ये कहा कि इसके मूल के बारे में उन्हें जानकारी नहीं है और वो इसमें दिए गए कुछ प्रस्तावों से असहमत है। साथ ही उन्होंने कुछ प्रस्तावों को रूढ़िवादी बताया और ये कहा कि हम यदि सत्ता में आते भी हैं तो इन रूढ़िवादी प्रस्ताव को हम लागू नहीं करेंगे। लेकिन ये तो आने वाला वक्त, समय ही बताएगा कि कौन जीतता है और किस प्रकार की नीतियां अमेरिका में लागू होती हैं। हालांकि इस परियोजना के डिजाइन में शामिल कई प्रभावशाली जो व्यक्तियों के संबंधों के कारण, जैसे हम हेरिटेज फाउंडेशन जैसी फाउंडेशंस की बात करें जो कहीं ना कहीं ट्रंप को बड़े स्तर पे समर्थन दे रही हैं, उसके कारण ट्रंप के राष्ट्रपति बनने की स्थिति में इसके संभावित प्रभाव के बारे में चर्चा हुई है। ध्यान रखिएगा, ये जो project 2025 है ये विरोधियों ने एक प्रतिगामी योजना के तौर पे हमला किया जो नागरिक स्वतंत्रता से समझौता करती है और सामाजिक अंतर को बढ़ाती है। यानी जो विरोधी हैं इस प्रोजेक्ट के वो स्पष्ट तौर पे कहते हैं कि ये जो प्रोजेक्ट है ये अमेरिका के रुख से मेल नहीं खाता है, क्योंकि ये सामाजिक अंतर को बढ़ाने वाला प्रोजेक्ट है, ये विविधता को खत्म करने वाला प्रोजेक्ट है, ये प्रगतिशील विचारों को खत्म करने वाला प्रोजेक्ट है और नागरिक स्वतंत्रता से समझौता करता है। ध्यान रखिएगा। तो ऐसे में गंभीर राजनीतिक और कानूनी बाधाओं का सामना करना पड़ता है पड़ सकता है यदि ये प्रोजेक्ट लागू होता है तो। तो आपका क्या कहना है इस पूरे project 2025 पे? क्या इस तरीके के प्रोजेक्ट को वर्तमान संदर्भ में अमेरिका में लागू किया जाना आ, सही होगा कि गलत होगा? आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपने विचार जरूर बताइएगा। ये एक छोटी सी परिचर्चा थी, आपको पता होना चाहिए project 2025 के बारे में। इसके साथ ही दोस्तों, यदि आप 2025, 26 या 27 में UPSC का अटेम्प्ट देना चाहते हैं, बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो प्रतिज्ञा बैच की शुरुआत हो रही है 18 जुलाई से। देर किस बात की, फटाफट जाइए StudyIQ की ऐप वेबसाइट पे या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया होगा, उस लिंक पे जाना है। कोड आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है L D L I V E L D live. इसके साथ आपको ये बैच मात्र सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे का मिल जाएगा। इस बैच की कुछ खासियत है, यदि आप 2025 की प्रारंभिक परीक्षा पास करते हैं तो आपका जो फीस का पैसा है वो पूरा आपको वापस हो जाएगा। ध्यान रखिए, आपकी एडमिशन फी जो है वापस हो जाएगी। इसके साथ ही ढाई साल की वैलिडिटी मिल रही है, लाइव क्लासेस हैं, डेली आंसर राइटिंग है, mentorship, weekly revision test, daily current affairs programme, Gyanvani session, prelims test और मेंस टेस्ट सब इसी में इंक्लूड है। यानी पीटी मेंस इंटरव्यू हर स्तर की प्रिपरेशन इसी P2I फाउंडेशन बैच जो प्रतिज्ञा बैच है इसमें शुरू है। तो देर किस बात की, फटाफट जाइए, एलडी लाइव कोड का प्रयोग कीजिए और एडमिशन ले लीजिए। इसके साथ ही आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे टेलीग्राम चैनल Lalita Dahiya academy पे, इंस्टाग्राम और फेसबुक फेसबुक पेज सेम नाम से है। आशा करती हूँ ये परिचर्चा आपको अच्छी लगी होगी, समझ आई होगी। आपके क्या विचार हैं जरूर बताइएगा। मिलेंगे इसी तरीके की अगली परिचर्चा में। Thank you so much.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।